बचपन में स्लेट पर लिखे गए एक अक्षर पर बार बार लिखने से कलम चलाने की शुरुआत होती है। कुछ ही महीनों और कुछ ही वर्षों में वही बच्चा एक कॉपी लेकर पेंसिल से लिखने की शुरुआत करता है। कुछ वर्ष बाद पेन हाथ में होता है, उसके बाद कीबोर्ड सामने आ जाया करते हैं। कुछ वर्षों तक वो यात्रा जब कीबोर्ड की ओर चलती है तो उसके बाद व्यक्ति के पास समय की इतनी कमी हो जाती है कि वो सिर्फ कुछ बातों को डिक्टेट करवाता है और लिखते दूसरे लोग हैं। एक उम्र ऐसी भी आती है जहां संकेत के माध्यम से वो समझाता है और उसे डिकोड करके लिख दिया जाता है। एक अवस्था ऐसी भी आती है जब उस व्यक्ति के अनुभव, कामकाज में छोड़ी गई उसकी लेगेसी और लिखे हुए कुछ शब्द लोगों के काम आते हैं और उससे भावी जीवन के और कामकाज के अर्थ निकाले जाते हैं। पारिवारिक स्तर पर भी यही स्थितियां चलती है। किसी समारोह में जाने पर स्वयं को सबसे मिलना है, चरण स्पर्श करने हैं, अपनी प्रेजेंस को एस्टेब्लिश करना है। एक उम्र ऐसी आती है जहां सिर्फ एक व्यक्ति विशेष को नमस्कार करके अपने स्थान को ग्रहण कर लिया जाता है, सारे ही लोग आकर मिलते हैं। और एक अवस्था ऐसी भी आती है जब कोई घर में समारोह है, वो व्यक्ति विशेष शारीरिक अवस्था की वजह से जा नहीं सकता, तो जितने भी लोग उस समारोह में उपस्थित हुए हैं वो उस व्यक्ति विशेष से आकर मुलाकात करते हैं और एक तरह से स्नेहाशीष प्राप्त करने वाले होते हैं। ये जीवन इसी सिरे और इसी लयबद्धता के साथ में आगे बढ़ता है और वहीं से व्यक्ति अपने जीवन के आधार बनाता है, स्वयं की स्वीकारोक्ति बनाता है। अनुभव नामक स्थिति के साथ जीवन लगातार चलता चला जाता है। परंतु जब भी किसी भी व्यक्ति विशेष को अपनी शुरुआत याद रहती है तो वो कहीं पर भी भटकता नहीं है। वो सर्वोच्च सत्ता के प्रति बारंबार आसक्त रहता है, नतमस्तक रहता है, श्रद्धान्वित रहता है और कहता है कि जीवन में जो भी मिला वो वाकई में अकल्पनीय है। हम कहाँ थे, कहाँ तक पहुँचे, किस किस व्यक्ति की वजह से पहुँचे, जो एक स्लेट से हमारे विचारों तक की यात्रा निरंतर तौर के ऊपर आगे बढ़ी, उसने क्या क्या दिया, किस किस तरह से दिया, ये हम ही जानते हैं। परंतु जब भी ऐसी किसी भी अवस्था में मैं आने लगता है तो व्यक्ति का मैं सबसे पहले उसकी जो पूर्ववत स्थितियां हैं उसको मिटाने का कार्य करता है। मैं वर्तमान में ऐसी अवस्था को लाकर खड़ा कर देता है जहां से उस व्यक्ति विशेष को कुछ भी विशेष नज़र नहीं आता।
मैं को सिर्फ मैं नज़र आता है, न हम नज़र आता है, न थे नज़र आते हैं। और जो वहाँ की निर्बलता है, दुर्बलता है, वो देखते ही बनती है। व्यक्ति खुद को सशक्त महसूस जरूर करता है, परंतु वो होता नहीं है। इसी वजह से जो मिला है, जिस तरह से मिल रहा है, कर्म के साथ में जो प्रशंसा मिल रही है, उससे और अधिक जिम्मेदारी आती चले जाए और वहीं से खुशियाँ साथ साथ जुड़ती चले जाती है। जीवन इसी सहजता का नाम है। जब एक अक्षर लिखना सीखा था तो उस समय की आयु में ये सोचते थे कि वाक्य बनाना कैसे सीख जाएंगे, खुद लिखना इंडिपेंडेंट अप्रोच में कैसे सीख जाएंगे, परंतु वो सब कुछ होता चला गया। वो ईश्वरीय विधान है जो सारी ही पूर्णता को सामने लेकर आता है, परंतु व्यक्ति है जो हर जगह अधूरापन ही महसूस करता है। परंतु जब उसके विचार उसे एक पूर्णता की ओर लेकर चलते हैं, यकीन मानिए जीवन के सारे ही आनंद वहीं समाहित होने वाले होते हैं। इन सारी ही चर्चाओं के बाद हम आपके सम्मुख 3 OCTOBER 2022 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां धनु राशि स्थान में ही है। दुर्गाष्टमी पर्व आज के दिवस में ही पूर्ण किया जाएगा। तो वहीं पूर्वाषाढ़ा नक्षत्री परिधियां सोमवार है, आश्विन मास शुक्ल पक्ष चल रहा है और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। आपके लिए आज जो भाग्य का सहयोग कामकाजी जीवन में है वो बहुत अच्छे से बना हुआ है। व्यापारिक स्तर के ऊपर किसी व्यक्ति विशेष को साथ में जोड़ना है या फिर बड़े निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में घर परिवार की ओर से सलाह लेनी है, स्पष्टता बनी रहेगी। विद्यार्थी वर्ग एकाग्रता के साथ में चलने वाले होंगे। जो ग्रुप डिस्कशन आदि होते हैं या फिर कई बार किसी नए सिरे के साथ में शिक्षा की ओर जाना होता है, वो सहयोग का क्रम बना हुआ। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक का समय अंतराल विशेष तौर पर सक्रियता देने वाला कहा जाएगा। यहाँ पर आप आत्मविश्वास के धनी स्तर को महसूस करने वाले होंगे। इसी वजह से कोई भी इंटरव्यू सामने है या फिर कोई और चर्चा सामने है, वहाँ पर भी आपकी स्थिरता और आपकी जो वक्ता शैली है वो प्रभाव उत्पन्न करके विजय की ओर आपको लेकर जा सकती है। डिसिप्लिन के साथ चलने का प्रयास कीजिएगा, उसके बड़े फायदे मिल सकते हैं। और जो समय बचेगा, जो मुलाकातें अधूरी रह चुकी है, वहाँ पर उस समय का इस्तेमाल किया जा सकता है। वृषभ राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में आप यहाँ बेहतरी महसूस करने वाले होंगे। व्यापारिक जीवन में रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी बरतें। आत्मविश्वास में निर्णायक मौकों में कमी आ सकती है, उससे आप संभल कर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। ये वो समय है जहां शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में जल्दबाजी में निर्णय लेने से पूर्णतया बचें। गैस्ट्रिक ट्रबल से संबंधित समस्याएं हावी हो सकती है। आप अपने बेसिस पर किसी प्रोफेशनल अप्रोच के साथ में चल रहे हैं तो कुछ नएपन की ज़रूरत है, परंतु आज स्ट्रेटजी बनाकर चलें, एग्जीक्यूशन के लेवल से बचें, क्योंकि अष्टम भावस्थ चंद्रमा की स्थितियों का आधार है। ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि पारिवारिक जनों के साथ छोटी-छोटी बातों में स्वयं को उलझाने से आप पूर्ण रूपेण बचते चले जाइएगा। आर्टिस्टिक फील्ड स्पेसिफिक के साथ में जो भी महानुभाव जुड़े हुए हैं उनके लिए भी एक पॉजिटिव बेस कंटिन्यूअस नोट के ऊपर बना हुआ रहेगा। और वहीं आप ये भी देखें कि आज के दिवस में माँ दुर्गा की आराधना और उपासना करते हुए स्वयं की ऊर्जा के साथ में जुड़ना भी एक अच्छा कर्म कहा जाएगा। और रुके हुए और अटके हुए रुपए पैसों के साथ में जो दुविधाएं बनी हुई थी वहां पुनः एक तीव्रता निकलकर आ सकती है। मिथुन राशि, व्यापार में आज व्यवहारिक स्तर को बहुत अच्छे से लेकर चलें। कोई भी व्यक्ति विशेष रिएक्टिव करने का प्रयास कर रहा है, हमारे जवाब में शांति और मुस्कुराहट दोनों ही शुमार रहे। शेयर मार्केट संबंधी कार्य में किसी भी तरीके के निवेश के साथ में बढ़ना चाहते हैं, सहयोग बना रहेगा। जो भी कार्य किसी व्यक्ति विशेष पर डिपेंड होकर ही पूरा हो सकता है या उसकी ज़रूरत रहेगी, तो आज थोड़ा सा झुककर भी संबंधों को संभाल कर चलने की आवश्यकताएं आप अपने साथ में बनाकर चलने का प्रयत्न करें। ये स्पष्टता अपने भीतर तक रेखांकित करके रखें कि आज के दिवस में गृहस्थ पक्ष की ओर से सुखद खबरें आ सकती है। और वहीं जो एक्सपेक्टेशंस किसी व्यक्ति विशेष से या मित्र से थी, वहाँ पर कहीं ना कहीं धोखा मिल सकता है या असफलता के सिरे मिल सकते हैं। बहुत ज़्यादा तारतम्य वहाँ नहीं है, ये गौर कीजिएगा। हालांकि एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट आप देखने वाले रहेंगे। बढ़ते हैं हम कर्क राशि की ओर। छोटी-छोटी बातों के साथ सोच में जो रुग्णता निकल कर आती है उससे पूर्णतया बचने का आप प्रयत्न कीजिएगा। वहीं पर व्यापारिक जीवन में यहाँ भागदौड़ तो है, परंतु इसी भागदौड़ के साथ में अंतिम सिरे के साथ आप स्वयं को कहीं न कहीं संपन्न महसूस करने वाले होंगे। कई बार कामकाज में व्यक्ति भागता है, दौड़ता है, असफलता मिलती है, परंतु मन में संतोष रहता है कि जो किया वो वाकई में सही था। ये स्थितियां सामने निकल कर आ सकती है। वहीं भूमि संबंधित कामकाज में बड़े निर्णय की प्रक्रियाओं से दूर रहने का प्रयास करें। भाग्य का सहयोग जब नहीं हो तो व्यक्ति ये याद रखे कि जोखिम भरे निर्णय आज टाले जाते हैं तो अच्छा है। और वहीं जो आप अभी तक अपने कामकाज के साथ में कुछ लोगों का हस्तक्षेप महसूस कर रहे थे, जिस वजह से आपको बाधाएं आ रही थी, आज स्पष्ट उत्तर के साथ चलने की जरूरत बनी हुई है। और वहीं नेत्र संबंधी विकारों से भी सावधान रहकर चलें। रुपए पैसे के लेन देन में अनजान व्यक्ति के साथ सावधानी बरतने का प्रयत्न कीजिएगा। वहीं सिंह राशि, अपनी क्षमताओं में पूर्णतया यहां वृद्धि रहने वाली होगी। भाग्य का सहयोग यहां निरंतर तौर के ऊपर बना हुआ है। आध्यात्मिक चिंतन में वृद्धि की प्रतिमान स्थापित है। हायर एजुकेशन को रिलेट करती हुई किसी भी पोजीशन के साथ कोई नई पॉसिबिलिटी आपको देखनी है तो वहां पर भी आप एक अलग लेवल को एस्टेब्लिश करने वाले रहेंगे। ये निवेदन है आपसे कि जो लेखन संबंधी कामकाज के साथ जुड़े हुए महानुभाव हैं, अब वो किसी पब्लिशिंग हाउस की तरफ जाना चाहते हैं, ऐसे कार्य को आप आगे बढ़ा सकते हैं। कोई भी रूटीन में आपने एक्सरसाइज के बेस को लिया है, पढ़ने को लिया है, अब कैसे उसे कंटिन्यूअस बेसिस के ऊपर देखने वाले होंगे। अपने मंतव्य में ये स्पष्टता बनाकर रखने वाले ज़रूर आप रहिएगा। और वहीं आप गैजेट संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखते हैं या कोई भी ऐसे कार्य के साथ में आपका जुड़ाव है जहां पर टेक्नोलॉजी के साथ आपको बहुत अधिक चलना होता है, वहां पर खुद को अपडेट करके चलने का प्रयास ज़रूर करें। कन्या राशि, सबसे पहले बेसलेस फियर की अप्रोच से बचें। तो वहीं पर कुछ लोगों के द्वारा आपको नकारात्मक किया जा रहा है, उनके मंतव्य को पहचानें, वहां उलझने की आवश्यकता नहीं है, वरन डिटैचमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी। आप यहां नौकरी पेशा जीवन में कई स्थितियों के प्रबंधन के साथ जुड़े होते हैं। मैन मैनेजमेंट की अप्रोच होती है, प्रत्येक व्यक्ति की सोच अलग, उसके साथ में डील करना है, कोप अप करना है। एक बार स्वयं को पूरे तरीके से स्ट्रक्चर्ड बेस में लेकर चलिएगा, कलम और पन्ने के साथ में चलें, ये ये कार्य इस व्यक्ति को सौंपा जा सकता है और इस तरह की प्रॉक्सी की अप्रोच भी हमको रखनी पड़ेगी। ये सब कुछ विचार रखने की आवश्यकता है, क्योंकि यहाँ प्रोएक्टिव रहने की आपको पूरी पूरी ज़रूरतें बनी हुई है। यहाँ कहीं ना कहीं मन के भीतर वैचारिक उद्विग्नता निकल कर आ सकती है, जो परेशान करने वाली हो सकती है। कोई भी बात जो आपको रिएक्टिव कर रही हो, आपा खोने से बचिएगा, अन्यथा खुद के लिए दुविधाएं आते चले जाएंगे। मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव है। रिलेटिव पोजीशंस के साथ में एक अलग फ्रेम को आप देखने वाले होंगे, यानी कहीं ना कहीं मान और सम्मान दोपहर के बाद ऐसे शिरों में आपको प्राप्त होता चला जाएगा।
तुला राशि, प्रथमतया नौकरी पेशा जीवन में सप्ताह की शुरुआत ऊर्जा के साथ हो रही है। बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। यात्राएं यदि सामने आती है तब भी उत्साहित होकर उनको स्वीकार करके चलने का प्रयास कीजिएगा। आर्टिस्टिक फील्ड के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए सामने से चलकर जो अवसर आ रहे हैं उनके प्रति कृतज्ञ भी रहें और कहीं न कहीं उनको अपनाकर चलने का प्रयास भी पूर्णतया जरूर करें। तो वहीं ये स्पष्टता भी अपने साथ में आप बनाकर रखें कि जो यहाँ पर स्वास्थ्य में दुविधाएं थी, प्रॉपर बेसिस के ट्रीटमेंट के साथ में चलते हुए वहां पर भी आप काफ़ी हद तक सॉल्यूशन को सामने लेकर आने वाले हो सकते हैं। तुला राशि के जातकों को चाहिए कि भाइयों और मित्रों के साथ कोई भी शुरुआत आपने की है और आपको लग रहा है कि हम ही पूरी मेहनत कर रहे हैं, अगले व्यक्ति विशेष की ओर से तो कोई मेहनत और एफर्ट सही नहीं, तो एक बार बैठकर चर्चा करने की जरूरत है। खुद को बारंबार कुंठित करने से आप बचिएगा, ये स्पष्टता भी जरूर बनाएं और वहीं रक्त संबंधी विकारों से भी सावधान रहें। वृश्चिक राशि, प्रथमतया जो फाइनेंशियल गेन की अप्रोच है आज वो दोपहर के बाद बिजनेस के प्रोस्पेक्ट्स के साथ मिल सकती है। अटके हुए रुपए और पैसे में भी यहाँ पुनः सहूलियत और रोटेशन निकल कर आ सकते हैं। पूरे तरीके से अपने कार्य क्षेत्र में संलग्न रहें। पारिवारिक जनों के साथ में कोई भी चर्चा सुबह सुबह के अंतराल में नकारात्मक नहीं करें, ध्यान रखिएगा। चुप्पी कई बार आवश्यक स्तर के साथ में चलनी चाहिए, वो एक प्रवृत्ति रहती है तो आप कई विवादों को टालने वाले हो सकते हैं। यहाँ जो ऑफिस कल्चर के साथ में कई बार ऑफिस पॉलिटिक्स के माध्यम से आपको भी आलोचनाओं के भीतर खींचा जाता है, हम कैसे वहां से खुद को डिटैच रख सकते हैं, इस एक मंतव्य को अपने साथ स्पष्ट करके चलने का प्रयास जरूर करें। और वहीं ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि जो कार्य यहाँ पर आपने अपने साथ में पूर्णतया जोड़ लिया है उसमें पूरे तरीके से ऊर्जा के भाव रखकर आप चलने वाले रहें। ये ही वो समय है जो मैन्युफैक्चरिंग और ऑटोमोबाइल संबंधी कामकाज में भी आपको विशेष तौर के ऊपर बेहतरी देने वाला हो सकता है। इसी क्रम के साथ में चलते हुए आप ये भी गौर कीजिएगा कि कहीं पर भी खुद को छोटी-छोटी बातों के साथ हतोत्साहित करने की आवश्यकताएं बिल्कुल भी नहीं है। हम यहाँ पर इग्नोरेंस के अप्रोच को भी अपनाकर चलेंगे। तो वहीं धनु राशि, प्रथमतया कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने निकल कर आ रहा है, एक पॉजिटिव बेस को आप स्वयं के लिए यहाँ पर महसूस करने वाले होंगे। फ्लेक्सिबिलिटी के अप्रोच को अपनाकर चलिएगा। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में दोपहर सवा बारह से दो बजे तक का समय अति उत्तम है। गृहस्थ जीवन के साथ जुड़ी हुई महिलाएं मान और सम्मान को प्राप्त करेंगी तथा कई बार जो एक तरह से घर परिवार में क्लैशेस की अप्रोच होती है उसमें अपनी रोल प्लेइंग अप्रोच को रख के अपने हस्तक्षेप को बढ़ाकर जो स्थितियों को संभालना होता है उसमें आज आपकी महारत देखते हुए बनती है। विशेष कार्य आज आपको जॉब में सौंपे जा सकते हैं, उसके लिए तैयार रहिएगा। वहीं से भावी जीवन के आधार भी तय होने वाले हो सकते हैं। इस एक मूल मंत्र को अपने भीतर तक स्थापित करके रखने का प्रयास करें और वहीं आप ये भी देखें कि अनुशासन आज आपको बड़े फायदे देने वाला हो सकता है। मकर राशि, शनिदेव प्रधान राशि के जातक खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयास करें। ये भी आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि छोटी छोटी बातों में जो कई बार अटकाव निकल कर आते हैं उनसे भी दूरी बनाकर रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं यहाँ पर रहने वाली होंगी। हालांकि जो भी एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज है, तकनीक के साथ में जुड़ी हुई स्थितियां हैं, वो भी विशेष तौर के ऊपर आपको संबल देती चली जा रही है। यहाँ आपके भीतर का जो बल है वो कहीं ना कहीं लोगों के द्वारा दूर किया जा सकता है। ऐसी नकारात्मकता से पूर्णतया स्वयं को संभाल कर चलने का प्रयास कीजिएगा और ये स्पष्टता भी आप बनाकर रखें कि यहाँ जो भी कार्य आपने हाथ में ले लिया है उसके अंतिम सिरे तक हम खुद को वहीं पर जोड़कर रखने वाले होंगे। कोई भी निवेश की प्रक्रियाओं में बाधा आ रही है तो थोड़ा सा रुक जाना ज्यादा अच्छा रहेगा। वहीं हम बढ़ते हैं शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि की ओर। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में दोपहर के बाद निवेश अच्छे कहे जाएंगे। नौकरी पेशा जीवन में अटकाव और भटकाव से ये यात्रा दूर हो रही है। यहाँ ध्यान के साथ सुबह सुबह के समय चलने की आवश्यकता रहेगी। मालूम है कि आज कई कार्यों को एक साथ संपादित करना है और उसके लिए सेल्फ मैनेजमेंट की रिक्वायरमेंट है और उससे भी ज्यादा एक ट्रैंक्विल की रिक्वायरमेंट है, यानी मानसिक शांति रहे, वो ताकत आपके सामर्थ्य को बढ़ाने वाली हो सकती है। हालांकि कोई भी डिसाइसिव मीटिंग या इंटरव्यू कॉल सामने आता है, आपका अनुभव, आपकी ऊर्जा और आपका जो मुख का ओज और तेज है वो लगातार विजय की तरफ आपको लेकर जा रहा है। परंतु अपने खान पान में स्पेसिफिक रहिएगा, जिससे ऊर्जा पूरे ही दिवस में मदद करने वाली जरूर रहे, अन्यथा आलस्य घर करने वाला हो सकता है। ये निवेदन आपसे हम यहां पर करना चाहेंगे और इस बात पर भी आप गौर करें, जो भी कार्य यहां लंबे समय से अटके हुए थे वहां पर पुनः प्रयास आपके लिए सफलता को लेकर आ सकता है। मीन राशि, आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके चलना चाहते हैं तो यहां सहयोग आपके साथ रहेगा। मानसिक सुख की स्थितियों में पूर्णतया वृद्धि बनी हुई है, तो वहीं सर्वांगीण लाभ की स्थितियां भी यहां आपको सिरेबद्ध आधार पर सकारात्मकता दे रही है। गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। तो वहीं पर यह निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि जो आप लंबे समय से किसी व्यक्ति विशेष के साथ में किसी कार्य की शुरुआत करना चाह रहे थे और चर्चा में हिचक रहे थे उस व्यक्ति के ओहदे को लेकर, उस व्यक्ति के कार्य करने की क्षमताओं को लेकर, आज स्वयं को वहां प्रस्तुत करने की पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं। जो डर मन के भीतर बढ़ा हुआ है उससे आज लड़ने की जरूरत है। हम सिर्फ और सिर्फ उससे भागते रहेंगे तो उस डर के पहाड़ को अपने भीतर स्थापित करते चले जाएंगे। उस घेरे को तोड़कर आगे बढ़ना सुखद स्तर लेकर आ सकता है। और वहीं आप ये भी गौर कीजिएगा कि गृहस्थ पक्ष के साथ में जो भी संवाद आज लंबे समय के बाद हो रहा है, मनमुटाव के बाद हो रहा है, वहां पर भी पुनः जुड़ाव की प्रवृत्तियां लगातार आपके साथ में रहती हुई प्रतीत होंगी। ये एक मूल मंत्र अपने साथ आप जरूर रख कर चलने वाले रहें। मित्रों का सहयोग अपेक्षित तौर पर आज आपके साथ में बना रहने वाला होगा। और इसी के साथ जो भी कार्य मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित स्थितियों में होते हैं, आज आप एकल बूते बड़े निर्णय लेने वाले हो सकते हैं। इस एक प्रक्रिया पर भी आप गौर कीजिएगा। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, तब भी आपके लिए आर्थिक पक्ष में बेहतरी निकल कर आ सकती है। तो ये था 3 OCTOBER 2022 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।